चार दाव से माहौल बदलने की तियारी चार विधान सबाद चुनाव से पहले कॉंग्रेस अपने सियासी दुर्गो को मजबूत करने में जुट गई है 2023 में कॉंग्रेस अपनी सप्ता को रिपीट और 2024 के लोगसबा चुनाव में बहतर प्रदशन करने की कवायत में है दीपक बैज को सौपी गई वहीं अब सिक्षा मंतरी प्रेम साइस सिंग टेकाम की कैबिनेट से छुट्टी हो गई है टेकाम के जगे प्रदेश अध्यक्षिप पद से हटे मोहन मरकाम को कैबिनेट में शामिल किया जाएगा बदलाव के जगे कॉंगरेस सत्ता और संगठन में धूठों को मनाने की कोशिश में जुटी है ताकि चुनावी रण में किसी तरे की दिक्कत ना हो सके बेसिक सिक्षा मंतरी पद से इस्तिफा देने वाले प्रेम साइस सिंग टेकाम ने कहा कि विधान सवा में किसे टिकेट मिलेगा और किसका टिकेट कटेगा यह पार्टी से करेगी लेकिन मंतरी मंदल में कौन रहेगा और किसे क्या जिम्मदारी मिलेगी यह मुख्यमंदरी का विश्य शादिकार होता है ऐसे में साफ जाहिर होता है कि 36 गर्ण कॉंग्रेस की सियासत में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि टेकाम का निशाना सीएम भगेल पर है यही रही मोहन मरकाम को प्रदेश अध्यक्षिपद की कुरसी मुख्यमंत्री भूबेश भगेल से अदावत की चलते गवानी पड़ी है लेकिन आदिवासी समुदाय के वोटों की मजबूती ने मरकाम को कैबिनेट में लेने के लिए मजबूर कर दिया है विधान समा चुनाव के मदेनजर कॉंग्रेस ने सबसे पहले टीयेस सिंग्देव को उपमुख्यमंत्री मनाया ताकि मुख्यमंत्री भूबेश भगेल के साथ उनके रिष्टे बहतर हो सके चतिसगर की सियासत में सिंग्देव का अपना सियासी कद है और 2018 में कॉंग्रेस की जीत में भूबेश भगेल के साथ उनका रोल काफी एम रहा है यही वज़े रही है कि भगेल और सिंग्देव के बीच सियासी वर्च्यस्व की टकराग 2018 से जानी था लेकिन चुनावी सरगर्मी के बीच कॉंग्रेस नेत्रत ने दोनोंगी नेताओं के बीच भैतर तालमेल बठाने की कवायद की है दूसरा प्रदेश अध्यक्षी कामान युवा के हात चतिसगर में चित्रकोट विधांत सभा छेत्र से दो बार विधायक और बस्तर लोगसभा छेत्र के संसद दीपक बैज को कॉंग्रेस ने बड़ी जिम्मेदारी दी है बैज को कॉंग्रेस के पूर्वरास्टे अध्यक्ष राहुल गांधी के करीबी नेताओं में गिना जाता है प्रदेश अध्यक्ष के लिए मुखे मंद्री भूबेश भगेल की भी पहली पसंद बैज ही थे 2019 के लोगसभा चुनाव में पार्टी ने बैज को लोगसभा का टिकेट दिया जहां बस्तर संसदिय सीट पर कॉंग्रेस के 25 वर्ष के वनवास को दूर करते हुए जीत दर्च की थी